नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि जो भारत का Criminal Justice System है, यानी कि आपराधिक न्यायिक प्रणाली है, क्या उसको सुधार की जरूरत है? मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स जो हैं ऐसी हमारे सामने आई हैं, इवन उन रिपोर्ट्स को अगर हम हटाएं तो आप अपने आसपास के लोगों से ये भी सुनते होंगे कि यार मैं ना यार इस कोर्ट कचहरी के काम में फंसना नहीं चाहता, बहुत लेंथी प्रोसेस है, बहुत टाइम लग जाएगा इसके अंदर, तो इस प्रोसेस में जाने से बेटर है कि हम बाहर ही जो है अपना फैसला कर लेते हैं। अगर कोई लड़ाई होती है तो उसको कोर्ट के बाहर ही सुलझा दिया जाता है। ऐसे हमने बहुत सारी चीज़ें देखी भी हैं, हम आसपास में ऐसा देखते भी हैं, क्योंकि वो इस सिस्टम में नहीं फंसना चाहते, क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है। और साथ ही साथ ये जो सुधार की जो मांग है वो अब की नहीं है, बहुत पुरानी जो है ये मांग उठ रही है। और हम देखेंगे कि जो Criminal Justice System है इसका बैकग्राउंड, इसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे ये वर्क करता है। हमने ये जो अपनाया हुआ सिस्टम है वो ब्रिटिशर से हमने अपनाया था। तो ब्रिटिशर्स ने आप देखें तो जो अंग्रेज हुआ करते थे उन्होंने जो Criminal Justice System बनाया था भारत के अंदर, वो तो एक तरीके से भारत के ऊपर राज करने के लिए बनाया था कि भैया हमें इस देश को लूट के खाना है, यहाँ के लोगों को ऊपर नहीं उठने देना, इनके राइट्स हमें नहीं बताने। तो उन्होंने इस सिस्टम को इवोल्व किया और हमने इस सिस्टम को एज इट इज या थोड़ा बहुत उसके अंदर चेंजेस करके एक्सेप्ट अपने अंदर मिला लिया भाई। तो ये जानने की जरूरत है कि किन किन सेक्टर के अंदर सुधारने की जरूरत है। तो इन तमाम चीजों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, एक समय के अकॉर्डिंग मैं बात करता हूँ, पुराने टाइम में जहाँ पर हमारे देश में मुगल आए, फिर ब्रिटिशर्स आए, जैसा हमारे देश में Criminal Justice System हुआ करता था, जैसे जैसे उसका इवोल्व हुआ, और आज की डेट में जो आप हमारे देश में एक मॉडर्न कॉम्प्लिकेटेड जुडिशियल फ्रेमवर्क देखते हैं, देखिए ध्यान रखिए कॉम्प्लिकेटेड एक हमारे देश के अंदर। अब ये हुआ क्यों? क्योंकि धीरे धीरे इवोल्व हुआ ना, हमारा नेचर क्या है इवोल्व होने का, कि भैया हमने धीरे धीरे राइट्स पहचाने किसी के, फिर एक कॉम्प्लिकेटेड जुडिशियल सिस्टम हमारे सामने निकल कर आ जाता है। अब ये जो मैंने कॉम्प्लिकेटेड जुडिशियल सिस्टम आपके सामने बात बोली ना, यही जो है वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से मांग उठाती है कि आज की डेट में हमें एक ऐसा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम लेके आना चाहिए जो अफोर्डेबल हो, जो इफेक्टिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन मैकेनिज्म के साथ वर्क करे, मतलब कि टाइम रहते सारे जो सिस-, अ, जो केस हैं उनको वो निपटारा कर दे। टेक्नोलॉजी जो है इसके साथ यूज़ की जाए ताकि स्पीडी ट्रायल जो है वो लाए जा सकें, अगर किसी का केस चल रहा है उसके ट्रायल्स हैं वो जल्दी जल्दी हो सकें। तो इन तमाम चीज़ों को अगर हम कर पाएंगे तो एक पोटेंशियल गेम चेंजिंग ट्रांसफॉर्मेशन हमें मिलेगा हमारे जस्टिस डिलीवरी फ्रेमवर्क के अंदर।
फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं what is the structure of criminal justice system in India, कैसे वर्क करता है, क्या चीजें हैं हमारे सामने ये। तो देखिए, भारतीय जो आपराधिक न्यायिक प्रणाली है वो जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, जैसे कि इन्फोर्स द लॉ, लॉ को यानी कानून लागू करती हैं, फिर अपराधों का न्याय करती हैं, वो कौन करता है, वो कोर्ट करती हैं। अपराध का अगर फैसला हो जाता है तो फिर उसको सुधारने के लिए, उसके बिहेवियर को सुधारने के लिए उनको फिर जेल में भेजा जाता है। तो ये चार सब सिस्टम होते हैं इसके। पहले तो हमारे सामने लेजिस्लेचर यानी विधान मंडल आती है जो कानून बनाती है, फिर पुलिस जो इन्फोर्समेंट करती है कानून का, फिर उसकी न्यायिक प्रणाली होती है, मतलब कि उसको एक तरीके से अपराधों का न्याय किया जाता है न्यायालय के अंदर, फिर उसको सुधारने के लिए, उसको करेक्शन के लिए उसको जेल या फिर कोई कम्युनिटी फैसिलिटी के अंदर उसको रखा जाता है। ये चार सिस्टम होते हैं हमारे सामने। अब जो Criminal Justice System है वो इवोल्व कैसे हुआ, कैसे इसका विकास हुआ, इसका इतिहास क्या है, तो हम इसको जान लेते हैं। तो देखिए, भारत के इतिहास में जो विभिन्न शासक, विभिन्न रूलर्स आए, तो उनके अधीन विभिन्न जो क्रिमिनल सिस्टम है या कि Criminal Justice System है वो विकसित हुआ विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों के अंदर, उन्होंने प्रमुखता हासिल की। जैसे कि ब्रिटिशर की अगर मैं बात करूं तो ब्रिटिशर ने सबसे पहले हमारे देश के अंदर कोडिफाई किया था इस सिस्टम को, यानी कि एक सही बनता, यानी एक, एक तरीके से एक उसको कैटेगराइज किया था। और आज की डेट में हमने जो सिस्टम अपना रखा है वो काफ़ी हद तक अपरिवर्तित, मतलब कि थोड़ा बहुत उसके अंदर हमने चेंज करके जो ब्रिटिशर्स ने लिया था वही हमने अपना लिया है। इंडियन पीनल कोड यानी जिसको हम कहते हैं आईपीसी, जो ये था official criminal code of India, जिसको ड्राफ्ट किया गया था 1960 में, एक लॉ बनाया गया था, फर्स्ट लॉ कमीशन जो 1834 में बनाया गया था, किसके तहत, चार्टर एक्ट 1833 के तहत। देखिए, चार्टर एक्ट बना था 1833 में, जिसके तहत जो है इस कमीशन को बनाया गया। इस कमीशन ने जो है ये ड्राफ्ट करके हमारे सामने रखा 1860 के अंदर आईपीसी। फिर हमारे सामने आता है code of criminal procedure, CrPC जिसको हम बोलते हैं, यानी कि जो प्रोसीजर है, प्रोसीजर किसका, एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासन, क्रिमिनल लॉ का, उसको क्या मतलब कि उसका प्रशासन कैसे होना चाहिए, ये कैसे तय किया जाएगा, वो सीआरपीसी के तहत। वो सीआरपीसी कब आया था, 1973 के अंदर आया था, इफेक्टिव हुआ था ये 1 अप्रैल 1974 में। तो एक तरीके से ये हमारे सामने एक छोटा सा ब्रीफ हमारा इतिहास निकल के आता है Criminal Justice System का। अब what are the current issue related to the criminal justice system in India, भाई क्यों जरूरत है, क्या ऐसी जरूरत आ पड़ी, क्या ऐसे कारण है कि हमें हमारे देश का जो Criminal Justice System है वो बदलना चाहिए, उसमें सुधार की जरूरत है। तो एक जो मामला हमारे सामने आता है वो पेंडेंसी, यानी कि जो पेंडिंग मामले हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। देखिए 2022 के रिकॉर्ड के अनुसार माने तो भारत के जो अलग-अलग कोर्ट्स हैं, जो विभिन्न कोर्ट्स हैं पूरे भारत में, वहां पर 4.7 करोड़ मामले जो पेंडिंग हैं। भाई ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये एक रिपोर्ट बात कर रही है, उस रिपोर्ट में निकल कर आया है कि 4.7 करोड़ मामले पेंडिंग हैं भारत के जो कोर्ट्स हैं वहां पर जी। और इवन ये तो पेंडिंग है, साथ ही साथ अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर केस और बढ़ते भी जा रहे हैं। रीजन क्या है? क्योंकि लोग और ज़्यादा लिटिगेशंस या फिर याचिका, अपील जो है वो, या फिर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अप्रोच कर रही है कोर्ट की तरफ। अब अप्रोच कर रही है ऑब्वियसली कोर्ट के ऊपर अब भार बढ़ता चलेगा केसेस का। जिस स्पीड से केसेस बढ़ रहे हैं उस स्पीड से जो जजेस हैं उनकी संख्या नहीं बढ़ रही है। तो एक बहुत मेजर इशू हमारे सामने आता है कि केस जो है वो पेंडिंग पड़े हैं। और एक एनसीआरबी यानी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो प्रिजन का यानी जो जेल का इन्होंने आंकड़ा दिया कि जेल में कितने लोग ऐसे बंद हैं जिनके ऊपर ट्रायल्स चल रहे हैं। देखिए ट्रायल्स का मतलब ये है कि उनके ऊपर अभी मुकदमा चल रहा है, वो अभी साबित नहीं हुए हैं कि वो दोषी हैं, अभी वो दोषी नहीं अभी साबित हुए हैं तो उनको जेल में ही रखा जा रहा है। तो मान लीजिए पूरे देश के अंदर अगर 100 कैदी हैं, ये जो 100 कैदी जो जेल में बंद है, तो इन 100 कैदी में से 67.2% यानी अप्रोक्सीमेट 67 जो लोग हैं ऐसे हैं जिनके ऊपर मुकदमा चल रहा है। इसमें निर्दोष भी हो सकते हैं, जिनके ऊपर शायद झूठा मुकदमा भी चल रहा है, लेकिन ये जेल के अंदर ही बंद हैं। भाई इनके ऊपर ट्रायल चला जा रहा है, ट्रायल चलते हैं कोर्ट में, इनको अगली डेट दी जाती है, फिर ये वापस जेल में अपनी जिंदगी बिताने स्टार्ट कर देते हैं। इवन ऐसी ऐसी कंडीशन होती है कि अगर किसी के ऊपर मान लो कोई दोष उसके ऊपर साबित होना भी ही था और उसकी सजा जो है दो साल की होनी थी, वो लगभग लगभग दो ढाई साल या फिर कहीं तीन साल जो है वो जेल में बिता चुका था। ऐसे भी चीजें हमारे सामने निकलती हैं। तो अब देखिए कितनी ज्यादा जरूरत है। इवन ये रिपोर्ट किसने दी है? नेशनल, खुद गवर्नमेंट ये रिपोर्ट दे रही है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये रिपोर्ट बोल रही है। फिर दूसरा हमारे सामने आता है रीजन कॉलोनियल नेचर। कॉलोनियल यानी औपनिवेशिक। आप देखिए कि जो हमने सिस्टम अपना रखा है Criminal Justice System, वो किसका अपनाया हुआ है? भाई ब्रिटिशर्स का तो अपनाया हुआ है। तो ब्रिटिशर्स ने इस देश में जो भी कानून लेकर आए, जो भी कानून लेकर आए, क्या इस देश का भला करने के लेकर आए थे क्या? बिल्कुल भी नहीं। वो इस देश को दबाना चाहते थे, इस देश को खत्म करना चाहते थे, या फिर कहें कि इस पर सिर्फ और सिर्फ वो राज करना चाहते थे। जितना शोषण हो सकता था करना चाहते थे, यहाँ की जो वेल्थ थी वो निकालना चाहते थे, यहाँ के लोगों को वो जैसे तैसे मतलब उनके राइट्स पता ना चले, उनको कुचला जाए, उनकी यही कोशिश रहती थी। अंग्रेजों की तो यही नीति रही है। अब इस नीति के चलते वो कभी भी ऐसा सिस्टम तो लेकर आएंगे नहीं भारत के अंदर कि भैया यहाँ के जो लोग हैं वो समृद्ध हो जाएं। भाई वो उस टाइम का उन्होंने Criminal Justice System बनाया और हमने उस सिस्टम को अपना लिया। अरे 19वीं सदी के इन कानून का आप रेलेवेंस देखिए आज की डेट में क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही है, क्या रेलेवेंस बनता है, क्या उसके ऊपर डिबेट नहीं होनी चाहिए? तो दूसरा रीजन हमारे सामने ये आता है कि Criminal Justice System के अंदर जो है सुधार की जरूरत है।
तीसरा हमारे सामने आता है slow enforcement of judicial orders, मतलब न्यायिक आदेशों का धीमा परिवर्तन। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, देखिए जो कोऑर्डिनेशन होता है ना एक कोर्ट और जो एक पुलिस के बीच में, जो कोऑर्डिनेशन होता है इन दोनों के बीच में कि भैया हाँ इस जो कोर्ट ने कोई बात बोली, पुलिस ने समझ ली, अब पुलिस उसको लागू कर दे, ये बहुत स्लो है। बहुत स्लो ऐसे है कि आप देखिए ये जो चीज़ें हैं, कोर्ट ने तो भैया कोई ऐसा लॉ था या फिर ऐसा कोई एक्ट था जिसको इन्होंने बंद कर दिया, लेकिन पुलिस तक वो बात पहुंची ही नहीं, पुलिस तक कोई बात वो पहुंची नहीं, तो पुलिस जो है वो किसी नागरिक को अगर गिरफ्तार कर भी रही है तो उस पुराने लॉ या पुराने एक्ट के अकॉर्डिंग कर रही है जो कोर्ट ने बंद कर दिया था। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी हाल ही में ऐसे केस नजर आए, खुद कोर्ट ने ऐसी बात बोली कि सेक्शन 66 ए, सेक्शन 66 ए क्या है कि इन्होंने ये स्टक डाउन कर दिया था। 66 ए क्या कहता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000, उसका एक एक्ट, उसका एक सेक्शन है जिसमें मतलब punishment for sending offensive message, अगर आप ऑफेंसिव मैसेज भेज रहे हो एक कंप्यूटर या फिर किसी अदर कम्युनिकेशन डिवाइस के द्वारा तो एक अपराध है। ये जो सुप्रीम कोर्ट ने इस सेक्शन को स्टक डाउन यानी कहें कि बंद कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने तो बंद कर दिया था इसको, लेकिन पुलिस तक ये चीज पहुंची नहीं और पुलिस इस बिहाफ पे लोगों को गिरफ्तार करती रही। तो देखिए कितना लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है सुप्रीम कोर्ट और पुलिस के बीच में। तीसरी ये बात हो गई। फोर्थ हमारे सामने आता है सलाखों के पीछे जो एक अमानवीय यानी कि जो इनह्यूमन बिहेवियर हो रहा है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक सीरीज है क्रिमिनल जस्टिस के नाम से, उसके 3 सीजन आ चुके हैं। आप एक फर्स्ट सीजन देखिए तो आप जाके देखेंगे ना तो वहां पर उन्होंने बहुत रियलिस्टिक वर्क किया है। आप कहीं ना कहीं आप आइडिया लगा पाएंगे कि जो जेल है भारत की तो वहां पर कैसा काम किया जाता है। अब कैदियों के साथ देखिए जो वहाँ के जो स्टाफ है बहुत गंदे तरीके से बर्ताव करते हैं, इवन उनके साथ यहाँ पर कस्टडियल रेप या फिर डेथ तक की हमारे सामने रिपोर्ट आती है। ये जो क्रिटिक्स हैं इन्होंने बार-बार कंप्लेन की है, बार-बार अपनी वॉइस उठाई है इस चीज़ को लेकर कि जो जेल है उनके पीछे जो स्टाफ है वो बहुत गंदा बर्ताव कर रहे हैं, उनके कोई राइट्स उनको नहीं पता है, उनको एक तरीके से वहाँ पर अमानवीय बर्ताव उनके साथ किया जा रहा है। तो ये फोर्थ रीज़न हो गया। फिर फिफ्थ रीज़न जो मुझे बहुत एक जेन्युइन चीज़ जो लगी वो ये रीज़न तो सभी मुझे अच्छे लगे, लेकिन इससे सभी एग्री कर जाएंगे कि देखिए आज की डेट में हम देखते हैं तो कि जब हमारे देश आज़ाद हुआ था तो एक भाषा के आधार पे फिर हमारे देश में राज्य जो थे वो बनने स्टार्ट हुए थे। तो जब देश आज़ाद हुआ तो उस वक्त ये था कि जो कोर्ट है उनकी लैंग्वेज क्या होनी चाहिए भाई, क्या Hindi होनी चाहिए या इंग्लिश होनी चाहिए? तो देखिए भारत की जो भारत ने ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है उन्होंने क्या कहा कि भाई जो कोर्ट है अभी फिलहाल के लिए परमानेंट लैंग्वेज नहीं है, आप समझ लीजिए इंग्लिश जो है वो कोर्ट की परमानेंट लैंग्वेज नहीं है, लेकिन ये तब तक इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज रहेगी जब तक कि पार्लियामेंट जो है कोई अदर लैंग्वेज इसके ऊपर ना बना दे, मतलब कि लगा दे कि भाई आज के बाद आप Hindi में ही सारे ऑर्डर देंगे या Hindi में ही सारी चीजें जो है वो निकल कर आएंगी।
लेकिन क्या किया, Hindi तो इसको उन्होंने लागू नहीं किया, कोई अदर लैंग्वेज भी आप मान लीजिए नहीं की, इंग्लिश ही इसके ऊपर चलने दी, चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट, ये सब चीज़ें चल रही हैं। लेकिन कुछ एक कोर्ट्स हैं, जैसे आप हमारे यहाँ पर देखेंगे हरियाणा, राजस्थान, जहाँ पर क्या है कि Hindi जो है वो सबऑर्डिनेट कोर्ट के अंदर यूज की जाती है। खैर, तो ये, ये इंग्लिश यूज हो रही है, तो एक लैंग्वेज बैरियर जो है वो सबके सामने हमारे, हमारे सामने आता है। एक कॉमन पीपल यार जिसको नहीं पता है इंग्लिश के बारे में, वो इंग्लिश जरूरी थोड़ा है, वो तो देश भारत के अंदर रह रहा है, उसको जरूरी थोड़ा है कि वो इंग्लिश जाने, उसको तो अपनी लैंग्वेज आती है ना। जो 22 भाषाएं जो हमारे संविधान में लिखी गई, उन 22 भाषाओं में वो एक भाषा का तो ज्ञाता है ना, तो अब जरूरी थोड़ा ना उसको इंग्लिश आए। तो वो जो नागरिक है अब उसको इंग्लिश नहीं आती है तो इस सिस्टम को वह कैसे समझ पाएगा? तो उसके लिए तो एक, एक तरीके से कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है कि भाई यार इतना जटिल सिस्टम। तो वो एक न्याय जो उसको मिलना चाहिए था, उसके जो अधिकार थे उसको समझने चाहिए थे, वो समझ नहीं पाता, उस न्याय तक वो सही से पहुंच नहीं पाता, तो एक लैंग्वेज बैरियर सबके सामने आता है, तो इसको कहीं ना कहीं हटाने की बात आती है। अब सरकार ने कोई इनिशिएटिव किया है कि नहीं किया है इन सब चीज, जो Criminal Justice System को सुधारने के लिए? बेशक किया है। National mission for justice delivery and legal reforms ये किए हुए हैं, एआई पोर्टल सपोज ये हो गया हमारे सामने, interoperable criminal justice system project जो चाहे ये चलाया हुआ है, लाइव स्ट्रीमिंग की बात हो रही है सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग के लिए, कुछ एक लाइव प्रोसीडिंग की जाएंगी, मतलब कुछ एक केसेस की जो है वो लाइव प्रोसीडिंग की जाएंगी ताकि लोग समझ सकें कि कैसे वर्क हो रहा है। भारत भी मतलब कि गवर्नमेंट जो है वो काम कर भी रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है इन सब चीज़ों को सही करने की। अब आगे का रास्ता क्या होना चाहिए? तो देखिए, एक पुनर्स्थापना करनी चाहिए न्याय की, मतलब कि देखिए जो विक्टिम है, जो उसके राइट्स हैं, उसको बताने चाहिए कि वहाँ पर एक तरीके से देखिए एक रिपोर्ट आई थी, एक रिपोर्ट या एक कमेटी थी वी एस मलिमठ समिति 2003 और एक 268th लॉ कमीशन रिपोर्ट। इन्होंने कहा था कि जो विक्टिम है, जिसके ऊपर अपराध हुआ है, उसके पास ये अधिकार होना चाहिए कि वो पार्टिसिपेट कर सके किसी को, अगर मतलब एक्यूज्ड है, उसी के केस में बात हो रही है कि भाई उसको बेल देनी चाहिए कि नहीं देना चाहिए, तो उसकी भी गवाही जो है वो वहां पर मानी जाए। साथ ही साथ जो विक्टिम है उसकी जो प्रोटेक्शन है, जो विटनेस है, उसकी प्रोटेक्शन स्कीम है वो बनाई जाए और यूटिलाइज किया जाए विक्टिम की जो स्टेटमेंट है उसको सही ढंग से। भाई विक्टिम के अधिकारों को, उसको कंपनसेशन, इन सब चीज़ों को आगे बढ़ाना एक तरीके से जो कदम है सुधार की तरफ वो बढ़ाया जाएगा, जो भारत का जो Criminal Justice System है उसको। इसके अलावा जो न्यायिक सेवा पर बढ़ती जो ताकत, देखिए 2020 की भारत न्यायिक रिपोर्ट से पता चलता है कि भारत में प्रत्येक 50,000 नागरिकों पर एक ही न्यायाधीश है, एक ही जज है।
भाई जिस संख्या से लोग बढ़ रहे हैं, केसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या वहां पर जजेस की संख्या नहीं बढ़नी चाहिए? ऑब्वियसली बढ़नी चाहिए। और ये शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए? तो देखिए एक होता है हमारे सामने, ये एक मिनट, पिरामिड सिस्टम है हमारे देश में। पिरामिड सिस्टम मतलब कि नीचे सबऑर्डिनेट कोर्ट है, फिर यहाँ पर हाई कोर्ट हो गए, फिर हमारे सामने सुप्रीम कोर्ट नज़र आता है। तो यहाँ पर सबऑर्डिनेट कोर्ट में ज़्यादा जजेस होते हैं, यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ India हमारे सामने सीजीआई बैठे होते हैं। तो कहा गया कि आप नीचे से सिस्टम शुरू करिए ना, यहाँ पर जो है जो जजेस की संख्या बढ़ाना स्टार्ट करिए, तो जिससे क्या होगा कि आने वाले टाइम में जो लोग केसेस लेके आ रहे हैं ताकि उनका फैसला जल्दी हो सके। क्लियर? अब पुलिस को चमकाना, ये थोड़ा सा अलग आ गया, पॉलिशिंग <laughs> चमकाने का मतलब यहाँ पर ये मैंने Hindi ट्रांसलेट कर दिया, सीधा गूगल में गया, वहाँ पर इंग्लिश लिखी, इंग्लिश का सीधा ट्रांसलेटर, ये चमकाना अलग आ गया। मतलब एक तरीके से पुलिस को सुधार, पुलिस में सुधार की जरूरत है, ऐसा बोला गया। तो देखिए आज की डेट में हम देख रहे हैं कि एक प्रोग्रेसिव मॉडर्न India को जो है वो एक पुलिस फोर्स की जरूरत है, जो भारत की जो डेमोक्रेटिक एस्पिरेशन है, इच्छाएं हैं लोगों की, उनको पूरा कर सके। आज हम पुलिस को देखें तो हमें ऐसा ना लगे कि हमें, हम, हम डरे उनसे, ऐसा हमें फील नहीं आना चाहिए। और एक्चुअल में ऐसा होता भी है। भारत के अंदर आप पुलिस को देखते हैं तो हमें सुरक्षा की भावना कम आकर हमारे दिल के अंदर डर की भावना ज़्यादा आ जाती है। तो वो सब चीज़ें ख़त्म करते हुए कि भैया वो डेमोक्रेटिक राइट्स का यूज़ कर, डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक और मतलब कि जो लोकतंत्र है उसको बनाए रखेंगे, किसी के राइट्स का वो हनन नहीं करेंगे। साथ ही साथ देखिए ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये सुप्रीम कोर्ट ने भी खुद बोला हुआ है, Pratap Singh versus the Union of India, जहां पर उन्होंने कहा था कि पुलिस फॉर्म में सुधार की जरूरत है या सुधार किए जाने चाहिए, ऐसी इच्छा जो सुप्रीम कोर्ट ने जताई, मतलब बताई थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देखिए जो पुलिस है आप इसके काम को ना डिवाइड करिए, एक कोई इन्वेस्टिगेशन करने वाला है आप उसको इन्वेस्टिगेशन करने दीजिए, एक कोई फील्ड वर्क में अगर कोई मर्डर केस सुलझा रहा है तो आप उसको काम करने दीजिए। आप दोनों को एक ही पुलिस इंस्पेक्टर को या फिर उनको एक काम मत दीजिए कि वही इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, वही फील्ड वर्क कर रहा है। भाई आप उसके लिए तो बहुत ज़्यादा दिमाग चाहिए, इसके लिए बहुत अलग वर्क चाहिए, तो यहाँ पर आप इन दोनों को एक कैसे कर सकते हैं? तो आप इनको करिए, उनका स्ट्रेस कम करवाइए। तो बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने निकल के भी आती हैं और बहुत सारी मांग भी उठती रही है कि पुलिस के अंदर रिफॉर्म की ज़रूरत भी है। तो ये सब चीज़ें करनी चाहिए। और आज की डेट में आप देखेंगे ना ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर जैसे क्राइम का एक स्ट्रक्चर बदल रहा है, नजरिया बदल रहा है क्राइम करने का, क्राइम जैसे साइबर क्राइम होगी, इकोनॉमिक ऑफेंस होगी, तो आज की डेट में पुलिस में रिफॉर्म की या पुलिस अपग्रेड, उनकी स्किल को अपग्रेड करने की जरूरत है ताकि इन क्राइम को वो हैंडल कर पाएं। तो ये एक पॉलिशिंग ऑफ पुलिस ये भी होगी हमारे सामने, इसको करना है। फिर एक न्यायिक बैकलॉग पर काबू पाना कि ओवरकमिंग जुडिशियल बैकलॉग। बैकलॉग का मतलब जो बकाया है, बकाया मतलब कि जो केस पेंडिंग है उनको करिए आप। एक राइट टू स्पीडी ट्रायल मतलब कि अधिकार बना दीजिए ना आप, आपके पास अधिकार होना चाहिए, राइट होना चाहिए कि भाई आपको स्पीडी ट्रायल का अधिकार है, जो एक तरीके से आपराधिक न्याय का सार बनता है।
देखिए, जो ओवरकम बैकलॉग, ये जो केसेस हैं इनका ढेर बढ़ता जा रहा है जो कोर्ट के अंदर, आप इनको इनके ऊपर काबू पाना चाहते हैं तो एक तरीके से आप करिए कि आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करिए, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म निकालिए, जैसे कि आप बाहर ही आर्बिट्रेशन करिए, मतलब कि उनकी मध्यस्थता कर लीजिए बाहर ही दो पार्टी के बीच में, अगर कोई छोटा मोटा केस है तो बाहर ही करवा लीजिए उनसे, टेक्नोलॉजी का सही ढंग से यूज़ करिए प्रॉपर केस मैनेजमेंट के अंदर, ये सब किए जाने चाहिए। फिर एक न्यायिक भाषा समानता, देखिए जुडिशियल लैंग्वेज पैरिटी, एक जो मैंने आपके सामने इशू रखा था कि लैंग्वेज बैरियर है, तो इन लैंग्वेज बैरियर को हटाना चाहिए। जो Hindi, जो इंग्लिश समझ नहीं सकते, तो अब इस आम आदमी नागरिक का विश्वास कैसे बढ़ेगा कि भाई यहाँ पर मैं जाऊँगा तो मुझे सही ढंग से मेरे का अधिकार पता होंगे, कानून का मुझे पता होगा। वो कैसे? वो तभी होगा जो गैर अंग्रेजी बोलने वाले जो लोग हैं, गैर बोल अंग्रेजी बोलने वालों के लिए अदालतों में प्रवेश की प्रक्रिया को कम बोझिल बनाने वाली जो भाषा संबंधी कठिनाइयों को समाप्त करना होगा, तभी सब चीज़ें हो पाएंगी। कि वो इंग्लिश नहीं जानता तो कोई बात नहीं, आप आइए, आपको न्याय मिलेगा, पैसे मिलता है, लेकिन वो जटिल सिस्टम नहीं रहेगा। अब भाषा की बाधा को कम करने के देश में कानूनी व्यवस्था के भारतीयकरण की दिशा में कदम होना चाहिए, मतलब कि रिड्यूस करिए लैंग्वेज बैरियर को और भारत की ही लैंग्वेज को आप आगे लेके आइए, जिससे लोग उस चीज़ को समझ पाएँ, समझ पाएँ तो अपने अधिकारों को समझ पाएँ, कानून को समझ पाएँ, और वहाँ पर कोर्ट कचहरी में इसको ऐसा ना बोलें कि यार कोर्ट कचहरी में नहीं जाऊँगा यार, वहाँ पर बहुत लंबा काम प्रोसेस है, मुझे समझ नहीं आएगा, ये सब चीज़ें ना बोले। इसके अलावा मृत्युदंड पर बार उठाना, इसके ऊपर बहुत बहस चलती है। Raising the bar on death penalty, मतलब कि एक तरीके से डेथ पेनल्टी को बंद करने की मांग बहुत बार उठती रही है। अब डेथ पेनल्टी को बंद करने के यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखिए आप किसी को डेथ पेनल्टी दे रहे हैं, किसी जज को, कोई जज को, कोई जज जो है वो किसी भी क्रिमिनल को अगर डेथ पेनल्टी दे रहे हैं तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि उसके सोशल बैकग्राउंड देख लीजिए, आप उसकी एज देख लीजिए, आप उसका एजुकेशन लेवल चेक कर लीजिए। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, कहा है कि आप किसी को भी डेथ पेनल्टी देते वक्त इन चीज़ चीज़ों का ध्यान रखेंगे। वैसे बंद करने की बात नहीं हो रही है, लेकिन हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, या फिर हमारे देश में क्या बहुत देशों में ऐसे लोग हैं जो डेथ पेनल्टी के खिलाफ हैं, बोलते रहें कि आप इसके फैसला नहीं कर सकते कि भाई किसको मृत्युदंड मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए। लेकिन इसके विपरीत में बहुत सारे आर्ग्यूमेंट मिलते हैं, अगर हम किसी को मृत्युदंड नहीं देंगे तो एक तरीके से वहाँ पर अपरा जो अपराधी हैं या फिर जो एक जो विक्टिम है जिसके ऊपर अपराध हुआ है, वो तो उसको तो न्याय नहीं मिला ना, वो कहीं ना कहीं कमजोर हुआ या लोगों में विश्वास कम हो जाएगा कानून के प्रति कि को कानून तो रहा ही नहीं जहां पर सही ढंग से उनको न्याय नहीं मिल पा रहा है। तो इसका आर्ग्यूमेंट ये भी निकल के आता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है Criminal Justice System के रिफॉर्म की जरूरत है या नहीं, वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, बेशक वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, अपना कोई भी डाउट है तो कमेंट में रखिए और पसंद आई है तो वहाँ पर भी बता सकते हैं। सब्सक्राइब करिए चैनल को, ये मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन करता है। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया, ओ टेलीग्राम का क्या, टेलीग्राम, हाँ टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.